नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं लघु हास्य नाटिका मुहावरापुरी। विजय, भाई श्याम, आज तो बहुत थक गए। घूमते घूमते ये ध्यान ही नहीं रहा कि घर से कितनी दूर निकल आए। श्याम, हमें ये भी तो मालूम नहीं कि हम इस समय कौन से गाँव में खड़े हैं। चलो सामने उस दुकान पर बैठकर सुस्ता भी लें और गाँव का नाम भी पूछ लें। दोनों चलते हैं। विजय, भाई दुकानदार जी, जयराम जी की, हम बहुत थक गए हैं, क्या यहाँ पर थोड़ी देर बैठकर विश्राम कर लें? दुकानदार हाँ, जान ना पहचान बड़े मियाँ सलाम। जब तुम्हारा मेरा परिचय ही नहीं है तो तुम मुझसे जयराम जी की क्यों कर रहे हो? अरे तुम्हारे अंग अंग ढीले हो रहे हैं तो मैं क्या करूँ? चलते फिरते नजर आओ यहाँ से। श्याम, बड़े विचित्र आदमी हो यार, किस तरह बातें करते हो? क्या तुम्हारे इस गाँव में अतिथियों के साथ ऐसा ही बर्ताव किया जाता है? दुकानदार, अरे वाह, मान न मान मैं तेरा मेहमान। जब मैं तुम्हें जानता तक नहीं तो तुम मेरे अतिथि कैसे हुए? तुम लोग मुझे उल्लू बनाकर मेरी दुकान पर अड्डा जमाना चाहते हो, सो ये सब यहाँ नहीं चलने का। विजय, भाई ये अड्डा जमाना क्या होता है और तुम्हारी दुकान पर उसे क्यों जमाने लगे? श्याम, हम आपको उल्लू कैसे बना सकते हैं दुकानदार जी? दुकानदार, अरे तुम मुझे बातों ही बातों में बहका कर हमेशा के लिए दुकान पर रहने लग जाओगे और क्या? बात तो ऐसी बनाते हैं जैसे कुछ समझते ही नहीं बेचारे। विजय, यार श्याम, इस गाँव के लोग तो बड़े वहमी नजर आते हैं। अच्छा श्रीमान, आप हमें यहाँ विश्राम मत करने दीजिए, पर कम से कम इस गाँव का नाम तो बता दीजिए। दुकानदार, नाम से तुम्हें क्या काम? नाम बड़े और दर्शन छोटे। सुनो, इस गाँव का नाम तो बहुत बड़ा है, मुहावरापुरी, पर ये सचमुच में है एक छोटा सा गाँव। क्या समझे? जिस जगह पर तुम खड़े हो इसका नाम है लोकोक्ति गली और ये कहावत चौक में जाकर समाप्त होती है। पर कान खोल कर सुन लो, जब तक तुम लोग यहाँ की भाषा में बात करना सीख कर नहीं आओगे, यहाँ तुम्हारी दाल नहीं गलेगी। श्याम आश्चर्य से, मुहावरापुरी, लोकोक्ति गली, कहावत चौक, यार विजय हम कहाँ आ फंसे? विजय, दुकानदार जी कान तो हमारे खुले हुए हैं, पर दाल तो हमारे पास है ही नहीं, गलेगी कहाँ से? दुकानदार, कैसे मूर्खों से पाला पड़ा है। अरे बाबा, कान खोलकर सुनने का अर्थ है कि मेरी बातों को ध्यान से सुनो और समझो।
दाल गलने का अर्थ है कि मुहावरों की भाषा में बोले बिना यहाँ तुम्हारा काम नहीं चलेगा। अब तुम लोग हवा होते हो यहाँ से या हड्डी पसली तोड़वाने की इच्छा है? श्याम, अरे हमारी हड्डी पसली तोड़कर उनका क्या बनाएँगे और आदमी से हम हवा कैसे बन जाए? दुकानदार, अब मैं तुमसे एक बात भी नहीं करना चाहता। तुम लोग मुहावरों की भाषा में बोलना तो जानते नहीं, बिना काम मेरा सिर खाए जा रहे हो। श्याम, हम तो आपसे इतनी दूर खड़े हैं, हमने आपका सिर कहाँ खाया? विजय, अरे चुप भी रह श्याम, समझता तो है नहीं। सिर खाने से इनका इशारा शायद बिना काम करने से है। क्यों दुकानदार जी, क्या यहाँ सब बातें मुहावरों में ही की जाती हैं? दुकानदार, हाँ, इसे तुम पत्थर पर लकीर समझो और अच्छी तरह से अपने हृदय पर लिख लो। विजय, समझ गए दादा गुरु, हमारे स्कूल में मास्टर जी ने हमें मुहावरे पढ़ाए तो थे, पर हमने ही उन्हें याद करने में लापरवाही की। अब क्या करें, हम तो अपने मुहावरों की किताब भी घर पर ही छोड़ आए। दुकानदार, अरे छोकरों, कंठ की विद्या और जेब का पैसा ही समय पर काम देता है। स्कूल में तो तुमने मुहावरे पढ़े नहीं और अब पछता रहे हो, पर अब पछताए होत क्या जब चिड़ियां चुग गई खेत। श्याम, अरे हम चिड़ियों को खेत कैसे चुगने देंगे, हाथ में जो डंडा रखते हैं। और बताओ कहाँ है खेत और कहाँ है चिड़िया? दुकानदार, अरे बछिया के ताऊ, जब समय ही निकल गया तो तेरा डंडा क्या कर लेगा। श्याम बड़े जोर से हंसकर, <laughs> बछिया के ताऊ, <laughs> हम तो समझते थे कि हमारे ही ताऊ जी हैं, पर आज मालूम हुआ कि हम भी किसी के ताऊ जी हैं। विजय, श्याम ये तो बड़ी दिलचस्प जगह है, चलो थोड़ा आगे चलकर देखें। दोनों चलते हैं। वह देखो कुएं पर कुछ लड़कियां पानी भर रही हैं, वहां चलकर पानी पिएं। कुएं पर जाते हैं। श्याम, दीदी हम प्यासे हैं, थोड़ा पानी पिला दो ना। लड़की, पहले तो तू ये बता कि तूने मुझे दीदी क्यों कहा? श्याम, अपना काम पड़ने पर तो गधे को भी बाप बना लिया जाता है, फिर आप तो हमसे बड़ी हैं, दीदी बना लिया तो क्या हुआ? लड़की खुश होकर, अच्छा तो लो पानी पियो। पानी पिलाती है। आओ आज मेरी कुटिया में ही थोड़ी देर पैर फैलाकर बैठो। विजय, दीदी यहाँ के सब मकानों पर छप्पर ही छप्पर क्यों हैं? क्या यहाँ पक्के मकान नहीं बनते? लड़की, भैया क्या तुम नहीं जानते कि कोठा वाला रोए और छप्पर वाला सोए? इसीलिए हम अपने मकानों पर छप्पर डालते हैं और फिर भगवान जब देता है तो छप्पर फाड़ कर ही देता है, छत फोड़ कर नहीं।
श्याम, दीदी कुछ खाने को दो ना, हमारे पेट में तो चूहे कूदने लगे हैं। लड़की, हाँ हाँ लो, रूखी सूखी रोटी खाकर उस मटके में से ठंडा पानी पी लो। विजय, दीदी रोटी तो एकदम सूखी हुई है और इस पर कोई सब्जी भी नहीं है, हम इसे कैसे खाएं? लड़की, अरे रूखी सूखी खाए के ठंडा पानी पी, देख पराई चूपड़ी मत ललचावे जी। श्याम, पर आज तो हम तुम्हारे मेहमान हैं दीदी, मुंह तो मीठा कराओ। लड़की, देखो घी गुड़बाजी और सब दगाबाजी, घी गुड़ के सिवा और तो सब चीजों में मिलावट होती है। लो तुम ये गुड़ खाकर मुंह मीठा कर लो। लड़की चुपके से उनके कान में नख चुभो देती है। दोनों जोर जोर से रोते हैं। विजय रोता हुआ, आए ये मेरे कान क्यों छेद डाले? लड़की, तो इतना चिल्लाते क्यों हो? कान छिदाए सोई गुड़ खाए, तुमने गुड़ मांगा तो मैंने तुम्हारे कान छेद दिए। विजय, अच्छा दीदी अब हम जाते हैं। लड़की, जाओगे? अच्छा ठहरो। दोनों के मुंह काले कर देती है। विजय, अरे वाह रे, ये हमारे मुंह क्यों काले कर दिए? लड़की, क्यों? आते का बोल बाला और जाते का मुंह काला। तुम लोग यहाँ से जाना चाहते हो ना, इसीलिए मैंने तुम्हारे मुंह काले कर दिए। विजय, शामू भैया भागो यहाँ से, सिर पर पैर रख कर भागो, नहीं तो और कोई आफत आ जाएगी। श्याम, हाँ भैया छोड़ो ये मुहावरापुरी, चलो यहाँ से जल्दी। दोनों भागते हैं। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे लघु हास्य नाटिका मुहावरापुरी। उम्मीद है आपको ये नाटक, ये कहानियाँ पसंद आ रहे होंगे। मेरे चैनल पर आने के लिए और इन कहानियों को सुनने के लिए आपका धन्यवाद।